पहला शामुल के पुस्तर छे अध्याय उसके एक पद में हम पढ़ेंगे लिखा हुआ है यहवा का संदुक पलिष्टियों के देश में साथ महने तक रहा मित्रु यहाँ पर ध्यान दिजे कि मैं ठड़ा नहीं कर रहा हूँ प्रन्तु वाचा का संदुक ऐसे था जैसे हाथ में गर्म आलू दागोन की मुर्ती उसके सामने गिर जाती थी वह उपासना के लिए संतोष दायक मुर्ती नहीं थी गत के लोग तो दुखी हो गये थे अता उन्होंने संदुक को एक रोन भेज दिया प्रन्तु वे भी उससे छुटकारा पाना चाहते थे हम पहला शामुल के पूस्तक छे अध्या उसके दो से चार पद में पढ़ते हैं तब पलिस्तियों ने याजकों और भावी कहने वालों को बुलवा कर पूछा कि यहवा के संदुक से हम क्या करें हमें बताओ कि क्या प्राश्चित दे कर हम उसे उसके अस्थान पर भेजें वे बोले यदि तुम इस्राहिल के देवता का संदुक वहा भेजो तो उसे वैसे ही न भेजना उसकी हानी भरने के लिए अवश्य ही दोश बली देना तब तुम चंगे हो जाओगे और तुम जान लोगे कि उसका हाथ तुम पर से क्यों नहीं उठाया गया उन्होंने पूछा हम उसकी हानी भरने के लिए कौन सा दोश बली दें वे बोले पलिष्टी सरदारों की गिंती की अनुसार सोने की पांच गिल्तियां और सोने के पांच चुहे क्योंकि तुम सब और तुम हरे सरदार दोनों एक ही रोग से ग्रसित हैं मित्रू यहाँ पर हम देखते हैं कि पलिष्टी वाचा के संदुग से छुटकारा पाना चाहते थे प्रन्तु जानते नहीं थी कि कैसे अता उन्होंने अपने पुजारियों और भावी कहने वालों से पूछा तब उन्होंने कहा कि इसराइल के परमिष्टी की वाचा के संदुग को खाली न भेजें उन्हें उसके साथ चड़ाव भेजना था यह चड़ावा पलिष्टियों की उपासना की निसारता को प्रगट करता है अनेकों का प्रश्ण है कि परमिष्टियों को अपने देश से बाहर क्यों रखा प्रतिग्या का देश संसार के चौराह पर इस्तित है और वहां के निवासी विश्व के लोगों पर प्रभाव डालेंगे परमिश्र ने उसकी उपासना की निसारता के कारण उन्हें अलग किया था वे पून रुप से परमिश्र से दूर हो गए थे यहां परमिश्र उन्हें फिर एक आवसर देता है पलिष्टियों के भेंट में 5 सोने के गिल्टियां और 5 सोने के चूहे थे हम पहला शामुल 6 अधाय के 11 पद में पढ़ते हैं और यहवा का संदूक और दूसरा संदूक और सोने के चूहों और अपनी गिल्टियों की मूर्तों को गाड़ी पर रख दिया मित्रों यहाँ पर ध्यान रिजे कि जब पलिस्तियों ने वाचा का संदूक इसराइल को लटाया तब उन्होंने उसे उठा कर गाड़ी पर रखा परंतो उन्हें कोई हानी न हुई क्यों? सपस्ट कहों तो वे इससे अधिक उचित रिती जानते भी नहीं थे परमिश्र ने उनसे इस काम का लेखा नहीं लिया परंतो इसराइल उचित रिती से जानता था और हम देखेंगे कि उचित रिती का पाल न करने के कारण परमिश्र ने उन्हें दंड दिया ऐसा अंतर क्यों? क्योंकि वे उचीत रिती जानते थे और उन्होंने ऐसा नहीं किया हम पहला शामुएल छे अध्याय उसके बारा पद में देखते हैं तब गायों ने बेट्ष्यमेश का सीधा मार्ग लिया वे सडक ही सडक बंबाती हुई चली गई और ना दाहिने मूडी और ना बाएं और पलिष्यमेश के सरदार उनके पीछे पीछे बेट्ष्यमेश के सिवाने तक गए गाड़ी में जोती गई गाये अपने सहज वृती के बिप्रित चल रही थी वे अपने बच्छनों को छोड़कर इस्राहिल जा रही थी इसे पलिष्यमेश के लोग तराई में गिहूं काट रहे थे और जब उन्होंने आखे उठा का संदू को देखा तब उसके देखने से आनंदित हुए और गाड़ी यहुशु नाम एक बिप्रित चेमेशी के खेत में जाकर वहां ठहर गई जहां एक बड़ा पत्थर था तब उन्होंने गाड़ी की लकड़ी को चीरा और गायों को होम बली करके यहुआ के लिए चड़ाया और लेवियों ने यहुआ के संदुक को उस संदुक के समेथ जो साथ था जिसमें सोने की वस्त्वे थी उतार के उस बड़े पत्थर पर धर दिया और बेट सेमेश के लोगों ने उसी दिन यहुआ के लिए होम बली और मेल बली चड़ाये मित्रो इस्राइली पलिष्टियों से अपने लिए कुछ भी स्विकार नहीं करते थे उन्हें इस कारे के लिए सराहा गया तब हम पहला शामुईल 6 अध्याय उसके 16 पद में पढ़ते हैं यह देखकर पलिष्टियों के पांचो सर्दार उसी दिन एक क्रोन को लौट गये मित्रो पलिष्टियों ने देखा कि वाचा का संदुक यथा अस्थान पहुँच गया है वे प्रसन्न हुए कि उन्होंने उससे चुटकारा पा लिया है तब हम पहला शामयल 6 अध्या उसके 19 पद में आगे पढ़ते हैं लिखा है फिर इस कारण से कि वे शेमेश के लोगों ने यहवा के संदुक के भीतर जहांका था उसने उनसे 70 पूरुस और फिर 50,000 मौनेशे मार डाले और वहां के लोगों ने इसलिए विलाप किया कि यहवा ने लोगों का बड़ा ही संहार किया था मेरे मित्रों हम देखते हैं कि वे शेमेश के पूर्षों ने वही किया जो परमिश्वर की ओर से वर्जित था वाचा का संदुक महा पोईतरस्थान में रहता था किवल महा याजक उसका दर्शन कर सकता था वह भी वर्ष में किवल एक बार जंगल में जब वाचा का संदुक उठाया जाता था कि आगे बढ़े तब उसे धांक दिया जाता था पलिस्तीव को तो यह नहीं पता था परन्तु इस्सराइले इस बात को जानते थे पहला शामल 6 अध्या के 20 में हम पढ़ते हैं तब विश्यमेश के लोग कहने लगे इस पोईत्र परमेशर यहवा के सामने कौन खड़ा रह सकता है और वह हमारे पास से किस के पास चला जाए मित्रो ऐसा नहीं था कि उन्होंने वाचा के संदूक में जहांकर वर्जित वस्तु देखी वह तो मात्र एक संदूक था परन्तु मुख्य बाद तो यह थे कि वह संदूक महा पोईत्र अस्थान में रहता था जहां परमेश्वर अपनी प्रजा से भेट करता था और इस समय वह उनसे भेट नहीं कर रहा था क्योंकि वह उससे बिमुक हो गये थे उनका बिद्रोह और इशनिंदा उनकी आवग्या से प्रगट है इसी कारण परमेश्वर ने उन्हें दंड भी दिया वहला शामविल छे अध्याय के 21 पद में हम पढ़ते हैं तब उन्होंने किरियत्यारीम के निवाश्यों के पास्यों कहने को दूद भेजे कि पलिष्टियों ने यहवा का संदुक लोटा दिया है इसलिए तुम आकर उसे अपने यहां ले जाओ मित्रु यहां पर देखिए कि वे अंदे विश्वासी होकर वाचा के संदुक से छुटकारा पाना चाहते थे अता उन्होंने किरियत्यारीम के निवासियों को संदेश भेजा कि आकर वाचा का संदुक ले जाए दूसरे शब्दों में इस्राइल वाचा के संदुक को ग्रहन करने के लिए तयार नहीं था परमिश्यक की प्रजा उसके पास लोट आने को तयार नहीं थी यहां कितनी ही दुखत बात है मित्रु यहां पर अध्याचे समाप्त होता है अब हम अध्याए साथ में देखेंगे शामुईल जागरिती का प्रतिपादक है और एबनेजर तक विजय को प्राप्त करते हैं बीश्वस बाद इस्राइल वाचा के संदुक को ग्रहन करने के लिए तयार हुआ इस्राइल के बाल देवता और अर्ष्टोरेद देवी का परित्याग किया गया देखें जागरिती में शामुईल की मुख्य भूमिका क्या है पहला शामुईल साथ अध्याए उसके एक और दो पद तब किरियातिरीम के लोगों ने जाकर यहवा के संदुक को उठाया और अभिनादाब के घर में जो टीले पर बना था रखा और यहवा के संदुक की रक्षा करने के लिए अभिनादाब के पुत्र एलियाजर को पोईत्र किया किरियातिरीम में रहते रहते संदुक को बहुत दिन हुए अर्थात बीस वर्ष बीद गए और इस्रायल का सारा घराना बिलाब करता हुआ यहवा के पीछे चलने लगा मेरे प्रियों बीस वर्ष पश्चात इस्रायल में धर्म सुधार आया उन्होंने बाल देवता और अस्तोरेत देवी को त्याग कर परमेश्वर की सची उपासना की अब उन्हें परमेश्वर की आवशकता का बोध हुआ मेरे मित्रों आज भी परमेश्वर के वचन के प्रती रूची का नवनी करन दिखाई देता है यह मेरे आनंद का कारण है क्योंकि यह मेरा द्रड़ विश्वास है कि परमेश्वर की प्रजा को बाइबल पर चलना अर्थात उसके वचन पर चलना है मैं विश्वास करता हूँ कि बाइबल के 66 पुस्टके उत्पति से ले करके प्रकाशित वाके तक परमेश्वर का वचन है मैं बाइबल की एक निष्ठा और अच्यूक प्राकृति पर विश्वास करता हूँ और सच तो यह है कि हमें बाइबल के शिक्षां में लौट आना हम एक लंबे समय से पर्मेशर के वचन में लौट आने का प्रयास्तों कर रहे हैं प्रन्तु हमारी उनत्ती अत्ती बिलंबित रही है। मित्रों अभी कितना समय और लगेगा। आज मनुश्य राजनेताओं की प्रतिग्या सुन सुन कर ठक चुका है क्योंकि वे पूरी ही नहीं होती है। मैं उनकी उसे कहता हूँ कि वे प्रतिग्या पूर्ती में अक्षम हैं। प्रन्तु वे प्रतिग्या अवश्य करते हैं। नेताओं द्वारा तरह तरह के समाज सुधार, सुझाओ किये जा रहे हैं, परंतु वे कार्य साधक नहीं होंगे, अतिसंबव है कि घोर निराशा में मनुश्य परमेश्वर के पास आए। की ओर फिरे हो, तो पराय देवताओं और अस्तोरेत देवियों को अपने बीच में से दूर करो और यहवा की ओर अपना मन लगा कर किवल उसी की उपासना करो, तब वह तुम्हें पलिष्टियों के हाथ से छुडाएगा, तब इस्राइलियों ने बाल देवताओं और अस्तो पुजा में लीन था, वे जीवित और सच्चे परमेश्र से बिमुख हो गये थे, वे युद्धों में लगातार प्राजित होते थे और निराश हो चुके थे, अब वे परमेश्र के सामने बिलाप करने लगे हैं, हमें भी परमेश्र के पास लौट आना है, मनिश्यों के मन में एक भूख है, वे कहते हैं, हम पर देश में सूरों की फलीया खाते-काते ठग गए हैं, हम पिता के घर लौटना चाहते हैं, मेरे मित्रों उन्हें वच्चान के द्वार से ही प्रवेश्र करके लौट ना होगा, हम मैं इसे कई लोग चाहते हैं कि हम परमेश्र के पास लेकिन अपने तरीके से, लेकिन प्रभु का वच्चन कहता है, कि हम उसके तरीके से अर्थात उसके द्वार में से हो करके वापस लोटें। पहला शामुएल साथ अध्या उसके पांच और छे पद में। फिर शामुएल ने कहा, सब इस्राइलियों को मिस्पा में इकठा करो और मैं तुम्हारे लिए यहवा से प्रातना करूँगा। तब वे मिस्पा में इकठे हुए और जल भरके यहवा के सामने उंडेल दिया, और उस दिन उपास किया और वहां कहने लगे कि हमने यहवा के विरुद पाप किया है और शामुएल ने मिस्पा में इस्राइलियों का न्याई किया। मेरे प्रेमित्र हम देखते हैं कि शामुएल इसराइल का भषवक्ता ही नहीं न्याई भी था। यहां हम देखते हैं कि इसराइल मूर्तियों को त्याग कर सच्चे परमेशर के पास आ रहा है। शामुएल उनके लिए प्रातना कर रहा है और वे अपने पापों का अंगिकार भी करते हैं. पर्मेशर की प्रजा के लोट आने का यही एक मार्ग है. इसके अत्रिक्त और कोई मार्ग नहीं है. मेरे मित्रों, मैं पर्मेशर के आशिशों के अनेक अन्य मार्गों की चर्चा सुनता हूं, प्रन्तु मुझे बड़े-बड़े अक्षरों में कहने दीजिए, वरंजियों का त्यों कहने दीजिए. पर्मेशर की प्रजा को जो करना है वह यह है कि वहां पर्मेशर के पास जाए और अपने पापों का अंगिकार करे, अर्थात अपने पापों को मान ले. उन्हें पर्मेशर की वच्छन की ज्योती में आत्म निरिक्षन करना आवश्य यदि सच्चा आत्म निरिक्षन करेंगे तो पाएंगे कि हम पर्मेशर की महिमा से रही थें। पहला शामुल साथ अध्या उसके आठ से ग्यारा पद में लिखा है। और इस्राइलियों ने शामुल से कहा। उसमें पलिस्ति इस्राइलियों के संग युद करने के लिए निकट आ गये। तब उसी दिन यहवा ने पलिस्तियों के ऊपर बादल को बड़े कड़क के साथ गरजा कर उन्हें घबरा दिया। और वे इस्राइलियों से हार गये। तब इस्राइलियों पुष्टों ने मिस्पा से निकल कर पलिस्तियों को ख़देडा और उन्हें बेदकर के नीचे तक मारते चले गए। मेरे मित्रों परमेश्वर ने इस्राइल को महान विजय प्रदान की और बहुत समय बाद उन्हें यह उनकी पहली विजय मिली। वे मूर्ती फूजा में मागन थे और परमेश्वर के विरोधी हो गये थे। जब उन्होंने परमेश्वर में मन लगाया अर्थाद वे परमे पर विजय दिलाई हम पहला शामुएल साथ अध्या के बारा पद में पढ़ते हैं तब शामुएल ने एक पथर लेकर मिस्पा और शेन के बीच में खड़ा किया और यह काकर उसका नाम एबनेजर रखा कि यहां तक यहवा ने हमारी सहयता की है मेरे मित्रो एबनेजर का अर् प्रतिक भी था वह प्रकाशन का पत्थर भावी ध्यान देने हेतो एक पत्थर था यहां तक अर्थात इस अस्थान तक इस समय तक परमेश्व ने हमारे सहयता की है अतीत की ओर द्रिष्टी पात हमारे लिए एक प्रत्था बन गई है स्मरन किजे कि परमेश्व ने पालु वही उसे इश्व मसी के दिन तक पूरा करेगा मेरे मित्रों क्या परमेश्व आपको इस अस्थान तक ले आया है क्या वह आज आपकी अगवाई कर रहा है क्या वह आपका मार्दर्शन कर रहा है यदि वह कर रहा है तो कहें यहां तक यहां ने हमारी सहयता की है क्योंकि उ कि यहां तक परमिश्र ने हमारे सहयता की है। यहुशू इस योग्य था कि कहे। जिसे यहुशू 24 उसके 15 में हम पढ़ते हैं। मैं तो अपने घराने समेत यहवा ही का सिवा नित करूँगा। दाउद भी कहने योग्य था भजन सहीता 107 एक और दो पद में। यहवा का धन मित्रों मैं व्यक्तिगत रूप से कहना चाहता हूँ कि ओह परमिश्र भला है वही एक मात्र है जिसने हमारी सहयता की है और करेगा भी। मेरे प्रियों कुछ समय पूर्व एक व्यपारी ने कहा था आप जानते हैं कि समय का उपयोग बैंके शब्दा वली कासा है। बीता ह आप और मेश्र का अपने जीवन में बोद कर सकते हैं। एबनेजर चटान से शामुल का यही अविप्राय था। वह प्रकाशन के चटान था। उसका अर्थ अब तक ही नहीं। अब से आगे भी था। दाउद ने कहा यहुआ मेरा चरवाह है। तब उसने भविश्य को दे जीवन वहीं बिताने की आशा रखता हूं। और मैं तर्क के साथ निश्चित करना चाहता हूं कि यह भविश्य कैसा होगा। रोमियो के पत्रे आठ अध्या उसके 28 पद में पालुस कहता है। हम जानते हैं कि जो लोग पर मेश्र से प्रेम रखते हैं उनके लिए सब बात के लिए एक कोमल तक्या है। हम सबको एबनेजर पत्थर की आवशकता है। मुझे पूरा विश्वास है कि आपके जीवन में भी एक एबनेजर है। पहला शामवेल साथ अध्यास के 13 पद में लिखा है। तब पलिश्टी दब गए और इस्राइलियों के देश में फिर न अमेक बैरे नहीं रहे। यह एक महत्पूर निरनायक युद्ध था और उसकी याद में यह पत्थर खड़ा किया गया था। यह पत्थर उत्तर पश्यम यरुशलेम से तीन या चार मिल उत्तर में था और नगर से यह दिखता था। हम पहला शामवेल साथ अध्यास के 15 से 17 ौतर पड्यूह पत्तर में पढ़ते हैं। और शामवेल जीवन भर इसराइलियों का न्याय करता रहा। वह प्रति वर्ष बेतेल और गिलगाल और मिस्पा में घूम घूम कर उन सब Us kita 2018 एसराइलियों का न्याय करता था। तब वह रामा में जहां उसका घर था लोट आया और वहाँ भी इस्राइलों का न्याय करता था और वहाँ उसने यहवा के लिए एक वेदी बनाई मेरे मित्रो कहानी यही है शामवल इस्राइल का न्याय एवं भाईशद वक्ता था हम कह सकते हैं कि वह उस समय का SDM था वह बेतेल, गिलगाल, मिस्पा जाकर रामा लोट आता था येरुशलेम का उत्तरी भाग उसने इन सब अस्थानों में इस्राइल का न्याय किया मित्रो यहाँ पर अध्याय साथ समाप्त होता है और हम अपने अध्यान को अध्याय आर्श से जारी रखेंगे इस्राइल परमिश्वर का त्याग करके राजा मांगता है शेस एक और दो शामविल के उपर होशे तीन अध्याय उसके ग्यारपद में लिखा जा सकता है मैंने क्रोध में आकर तेरे लिए राजा बनाए और फिर जलजलाहट में आकर उनको हटा भी दिया मेरे मित्रो शामविल एक महान न्याई और परमिश्वर का भग था उसका पालन पोशन मिलापौले तंबो में हुआ था जहां उसने एली के पुत्रों का अधर्म देखा था और उन्हें परमिश्वर से दंड पाते हुए भी देखा था इसके उपरांध भी देखें कि उसने क्या किया पहला शामविल आठा ध्याई उसके एक पद में जब शामविल बुढ़ा हुआ तब उसने अपने पुत्रों को इसराइलियों पर न्याई ठहराया मेरे मित्रो ध्यान देजे शामुएल ने अपने बाद अपने पुत्रों को न्याई बनाया, जबकि वे आयोग्य और अक्षम थे, यह उसकी चूक थे, शामुएल एक सिध्य न्याई, एक उत्तम भईशद वक्ता और परमेशर का भाक्त जन था, प्रन्तु पिता सरुपवाय एली की नाई भीफल रहा, पहला शामुएल आठ अध्या, उसके दो और तीन पद में हम पढ़ते हैं, उसके जेठे पुत्र का नाम योवेल और दूसरे का नाम अभिया था, यह विशेरबा में न्याय करते थे, प्रन्तु उसके पुत्र उसकी रहा पर न चले अर्थात, लालच में आकर घूस लेते और न्याय बिगारते थे, मित्रो यह शामुएल के पुत्र थे, यह पूरे अनिष्ट थे, बड़ी बिचितर बात है, आज हम अधिकतर यही देखते हैं, अनेक पाश्वानों या पादरियों को, क्योंकि बहुतों ने मुझे कहा है, ऐसा क्यों है कि कलिस्या में एक भक्त जन था, परन्तो उसके पुत्रों के काम को आप देखें। पड़ोसी राष्ट्रों से प्रभावित होकर राजा चाहता है, उसको शामुल की व्रिधा वस्था और उसके पुत्रों की सांसारिकता का बहना मिल गया था। तो मुझी को निकमा जाना है कि मैं उनका राजा न रहूं। मेरे प्रियमित्रों शामुल द्वारा अपने पुत्रों को इस्राइल का न्याई बनाया जाना इस्राइल के लिए एक अच्छा बहना हो गया था। कि वे राजा की मांग कर सकें। निसंदे या शामुल के दिल को दुखाने वाली बात थी। परमिश्र ने उसे सांतवाना देते हुए कहा कि इस्राइल ने जो उससे कहा है उससे करने दे। अर्थाद परमिश्र का उन्होंने त्याग किया है। शामुल के पुत्र तो एक बहाना थे। परमिश्र की प्रभुता का त्याग मुख्य बात थी। शामुल ने इस्राइल को चिता दिया था कि राजा रखना कैसा होगा। उसने उन्हें समझाए कि राजा उन पर शासन करेगा। वह उनके पुत्रों को सेना में भरती करेगा। और उनकी पुत्रियों को नौकरानिया एवं खाना पकाने वाली बनाएगा। और उनके खेतों का भाग, दाख की बारी, जैतुन और पशु अपने लिए ले लेगा। और अंत में जब वे दुखी होकर कश्टूम में पड़े, पुकारेंगे, तब परमेश्रन नहीं सुनेगा। इसके बाजूद भी उन्होंने नहीं माना। हम पहला शामुल आठा ध्या उसके उननीस से बाइस। तो भी उन लोगों ने शामुल की बात न सुनी और कहने लगे, नहीं, हम निश्य अपने लिए राजा चाहते हैं, जिससे हम भी और सब जातियों के समान हो जाएं और हमारा राजा हमारा न्याय करें, और हमारे आगे एगे चल कर हमारी ओसे युद किया करें। लोगों की ये सब बाते सुनकर शामुल ने यहवा के कानों तक पहुँचाया, यहवा ने शामुल से कहा उनकी बात मान कर उनके लिए राजा ठहरा दे, तब शामुल ने इस्राइली मनिश्यों से कहा, तुम सब अपने अपने नगर को चले जाओ। मित्रों यहाँ पर हम देखते हैं कि इस्राइल हट करने लगा, अता परमेश्यों ने उन्हें राजा दिया, मूसा के युग में इस्राइल के विशय जो सच था, वह अब भी सच ही था, हम भजन सहिता 106 उसके पंदर में पाते हैं, तब उसने उन्हें मुह मांगा वर्तों दिया, परन्तों उनके प्राणों को सुखा दिया, मेरे मित्रों परमेश्यों उनके राजी की मांग को तो पूरी करेगा, परन्तों इससे उन्हें लाब नहीं होगा, परमेश्यों का मार्ग दर्शन फिर भी भोईशद वक्ताओं के द्वारा ही दिया जाएगा, जैसा कि ह हम आगे देखेंगे कि परमेश्यों सीधा राजी से बात नहीं करता था, परन्तों भोईश्यों के द्वारा से जो उसे परमेश्यों का वच्चन सुनाता था, राजा चाहे तो उसे माने या ना माने. झाल